तस्वीरें अब निकलकर सामने आ रही हैं और आंकड़ा लगातार जिस तरह से बढ़ रहा है और कई बार तो बड़ा चौंकाने वाला आंकड़ा हो जा रहा है। देखते ही देखते एकदम से जो परिवर्तन देखने के लिए मिलता है वो बेहद चौंकाने वाला है। chhattisgarh में जिस तरह के परिवर्तन को देखा जा रहा है और साथ ही bhupesh baghel जो लगातार अपने प्रतिद्वंदी से आगे पीछे की स्थिति में है, यह भी बेहद चौंकाने वाला है। और उसी तरह से दूसरी तरफ bjp के उम्मीदवार और पूर्व मुख्यमंत्री raman singh भी लगातार अपने प्रतिद्वंदी के साथ आगे पीछे के खेल में लगे हुए हैं। तो ये जो पूर्व सीएम और मौजूदा सीएम का जो ये खेल चल रहा है ये भी बेहद चौंकाने वाला है कि आखिर इनकी जो ये फाइट चल रही है, ऐसा लग रहा है कि आखिरी बॉल तक देखना पड़ेगा कि बल्लेबाज कहां तक टिकता है और जीत और हार का फैसला आखिर कैसे किया जाता है। सीधा रुख करेंगे हम अपने एनालिस्ट रूम का, जहां हमारे सहयोगी ओमशील मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार के साथ और पॉलिटिकल एक्सपर्ट के साथ, और चर्चा करेंगे इन्हीं आंकड़ों को लेकर। ओमशील।
बिल्कुल के के अगर हम बात करें chhattisgarh की तो शुरुआती रुझान जो हम देख रहे थे सुबह आठ बजे से जो हम लगातार बने हुए हैं उसमें बिल्कुल नेक टू नेक फाइट हमें देखने को मिला chhattisgarh में। और अभी जो स्थिति जो सामने आई है उसमें साफ तौर पर दिख रहा है मुख्यमंत्री bhupesh baghel खुद अपने सीट से पीछे पीछे दिख रहे हैं और उन, वो, उनके सामने जो bjp की टिकट से उनके भतीजे खुद खड़े हैं वो आगे चल रहे हैं। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार कुंदन कृतज्ञ मौजूद हैं और पॉलिटिकल एक्सपर्ट डॉक्टर विवेक विवेक कुमार मौजूद हैं। कुंदन जी, जिस तरीके से अभी bhupesh baghel की अगर हम बात करें तो bhupesh baghel अपने खुद की सीट से पीछे चल रहे हैं और उनका जो खुद का उनके खुद के भतीजे जो हैं वो उनके सामने प्रतिद्वंदी हैं, तो क्या लगता है मुख्यमंत्री अपना कुर्सी भी बचा पाएंगे वहां पर?
देखिए, इस पूरे चुनाव में अगर देखें तो bjp ने बहुत ही स्ट्रैटेजिकली कुछ कामों को किया है। सबसे पहला कि जिन राज्यों में आज मतगणना हो रही है वहां पर किसी भी राज्य में bjp ने अपना सीएम कैंडिडेट प्रोजेक्ट नहीं किया था। इवन अगर आप बात कर लें मध्य प्रदेश, जहां के शिवराज सिंह चौहान मौजूदा मुख्यमंत्री हैं, वहां भी उन्होंने सीएम के तौर पर स्पष्ट रूप से कोई संदेश नहीं दिया था कि शिवराज सिंह चौहान ही अगले मुख्यमंत्री होंगे। पहली बात, शायद इसका फायदा bjp को बहुत हद तक मिल रहा है क्योंकि पार्टी एकजुट होकर इस पॉइंट पर चुनाव लड़ी है, नहीं तो गुटबाजी देखने को मिल सकती थी क्योंकि शिवराज सिंह चौहान लंबे समय से मुख्यमंत्री रहे हैं, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर हावी हो सकता था, लेकिन पार्टी इस मुद्दे पर एकजुट रही और एकजुट होकर उसने चुनाव लड़ा। दूसरी बात आपको बता दें कि मोदी ने अपनी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी तमाम जनसभाओं में यही कहा है कि आपका उम्मीदवार कमल है, कमल निशान पर उन्होंने चुनाव लड़ने की बात कही। ये शायद जनता के अंदर तक यह बात गई है कि कैंडिडेट को नहीं देखना है, पार्टी को देखना है, और पार्टी ने एक सिर्फ और सिर्फ एक हीरो को प्रोजेक्ट किया, वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। शायद इन दो तथ्यों का bjp ने बहुत हद तक फायदा लिया है। और तीसरी सबसे अहम बात बताऊं कि पिछले तीन दिनों में जब से एग्जिट पोल आए थे, उस एग्जिट पोल ने तमाम दावों को सिरे से खारिज कर दिया है, क्योंकि जहां एग्जिट पोल के बाद तीन एक का फिगर दिख रहा था, तीन congress के पक्ष में, एक भाजपा के पक्ष में, वहां यह फिगर अब सीधा उल्टा हो गया है। यह मामला एक तीन पर चला गया है। कहीं ना कहीं congress को एक सांत्वना पुरस्कार के तौर पर तेलंगाना मिलता हुआ दिख रहा है, लेकिन राजस्थान, मध्य प्रदेश और chhattisgarh, हालांकि अभी तमाम राज्यों की अगर बात करें तो लगभग पंद्रह से अठारहवें राउंड की काउंटिंग जारी है, बाईस से चौबीस राउंड होने हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आप बहुत बहुत बड़े फैक्टर का के के कुंदन कुंदन जी बात कर रहे हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा जो आ, इतना स्ट्रेटेजिकली काम किया है bjp ने, किसी भी राज्य में अपना मुख्यमंत्री चेहरा घोषित नहीं किया है, चाहे वो मध्य प्रदेश की बात कर लें, चाहे chhattisgarh की। chhattisgarh में बहरहाल अघोषित तौर पर हम कह सकते हैं raman singh का चेहरा बड़ा है और वहां पर वो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो उन, उनका चेहरा बड़ा हो सकता है। अगर हम बात करें रमन raman singh की भी, तो raman singh भी अपने जो उनका सीट है उसमें आगे पीछे की दौड़ लगाए हुए हैं। शुरुआती रुझान में वो आगे चल रहे थे, बीच में वो पीछे हुए, फिर अभी दौड़।
मैं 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 आपको एक बहुत चौंकाने वाले आंकड़े प्रस्तुत करूंगा। सबसे पहली पहले गिनती शुरू होती है पोस्टल बैलेट्स की। आपको मैं फिगर बता रहा हूं, अशोक गहलोत, वसुंधरा राजे सिंधिया, raman singh, शिवराज सिंह चौहान, kamal nath, तमाम लोग पोस्टल बैलेट की गिनती में पीछे चल रहे थे। यह एक इस बार के चुनाव मतगणना में यह एक बड़ा ही अजीब सा फैक्टर निकल के आया है। और आप देखें कि पोस्टल बैलेट में उन लोगों का वोट होता है जो लोग दूसरी जगहों पर नियुक्त होते हैं, जिनकी पोस्टिंग होती है। तो कहीं ना कहीं तमाम जितने बड़े चेहरे हैं, इन तमाम बड़े चेहरों को पोस्टल बैलेट में निगेटिव सीट मिला है। अब रह गई बात कि raman singh आगे पीछे आगे पीछे चल रहे हैं, वही स्थिति कहीं ना कहीं bhupesh baghel की भी रही है। वही स्थिति अभी देखिए kamal nath, मुझे जहां तक याद आ रहा है, तेरहवें राउंड की गिनती के बाद महज पंद्रह हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। और किसी भी विधानसभा की मतगणना में अगर जहां बाईस और चौबीस राउंड की मतगणना होनी है, वहां अगर आप महज पंद्रह हजार वोटों की लीड लेकर चल रहे हैं मिड काउंटिंग में, यह कोई बहुत बड़ी लीड नहीं है। आपका कोई एक इलाका सर्टेन किसी प्रतिद्वंदी प्रत्याशी के फेवर का खुलता है तो वो लीड वहां पर मेकअप हो सकती है। तो अभी आप स्पष्ट रूप से नहीं कह सकते कि raman singh, bhupesh baghel या बाकी जो दूसरे तमाम चेहरे हैं, उन चेहरों ने स्पष्ट रूप से एक लीड ले ली है। लेकिन अब देखते हैं जो ईवीएम है, और ईवीएम इस बार तैयार बैठा है क्योंकि गालियां ईवीएम को पड़नी है। अगर यह फैसला किसी पार्टी विशेष के पक्ष में जा रहा होता तो ईवीएम महाराज भी सुबह से तैयार बैठे हैं कि जितनी गालियां होंगी शाम तक उनको होगी, और वो अपना पाचन मजबूत करके बैठे हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो chhattisgarh में तमाम एएमवी नेटवर्क ने भी सर्वे किया और तमाम बड़े चैनलों ने भी सर्वे किया और काफ़ी सारे आंकड़े आए।
बिल्कुल ओम, लौटूंगा।
तो अब।